नमस्कार, Zoom News में आपका स्वागत है। BJP की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। पहले महाराष्ट्र में सरकार नहीं बना पाई, शिवसेना गठबंधन से अलग हो गई अपने 18 सांसदों समेत। साथ ही लोक जनशक्ति पार्टी जो कि झारखंड में अब अपने प्रत्याशी अलग से उतार रही है, एनडीए से अलग होने का मानस बना रही है। इसी बीच खबर कर्नाटक से आई है, वहां पर 5 दिसंबर को होने वाले उपचुनाव में उन अयोग्य ठहराए हुए 17 विधायकों को चुनाव लड़ने की अनुमति मिल गई है, जिनकी अयोग्यता के चलते बीएस येदियुरप्पा एक बार फिर से BJP की सरकार बनाने में सफल हुए थे। जी हां, कर्नाटक में होने वाले 5 दिसंबर के उपचुनाव में BJP को अब सरकार बचाने के लिए कम से कम 6 सीटें जीतनी होंगी, तभी वह सरकार बचा पाएगी, अन्यथा कर्नाटक में एक बार फिर से सत्ता परिवर्तन लगभग तय है। कर्नाटक में कुछ महीने पहले अपने ही विधायकों के पाला बदलने से कांग्रेस और जेडीएस की गठबंधन सरकार गिर गई थी। विधानसभा में विश्वास मत हासिल करने में विफल रहने पर कुमारस्वामी सरकार ने इस्तीफा दे दिया था। विधानसभा के स्पीकर ने 17 विधायकों को अयोग्य करार दिया तो BJP ने आसानी से सरकार बना ली, क्योंकि जब 17 विधायकों को अयोग्य करार दिया गया तो सदस्यों की संख्या 224 से घटकर 207 हो गई और बहुमत 104 पे आ गया। BJP के पास 106 विधायकों का समर्थन था, जिसमें उसके 105 थे और एक अन्य में। ऐसे में उसकी सरकार बनने में कोई दिक्कत नहीं हुई। अब होने वाले उपचुनाव में BJP को कम से कम 6 सीटें जीतनी होंगी। कर्नाटक का नाटक किस करवट बैठता है? क्या येदियुरप्पा सरकार बचा पाएंगे? कांग्रेस और जेडीएस की टीम क्या कुछ और नया प्रयास कर पाएगी कि सरकार फिर से बन सके? चूंकि अयोग्य विधायकों को चुनाव लड़ने की अनुमति मिलने से सीधे तौर पर सिंपैथी उनके साथ होगी अथवा उनके खिलाफ, यह अभी कहा नहीं जा सकता। ऐसे में चुनाव के परिणाम क्या आते हैं, क्या येदियुरप्पा अपनी सरकार बचा पाते हैं? सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए Zoom News के साथ।